Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, प्रीवियस ईयर में जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं Physical Education में, किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम चाहे हो KVS, NVS, TGT, PGT, LT हो, दोस्तों उन सभी के टॉपिक वाइज क्वेश्चंस आपके सामने प्रस्तुत कर रही हूँ। ये सीरीज नंबर 22 है। दोस्तों, यदि आप सिलेबस के अकॉर्डिंग सभी एग्जाम्स की तैयारी करना चाहते हैं TGT, PGT, KVS, NVS, LT की, तो मेरे चैनल पे सभी वीडियोज सिलेबस के अकॉर्डिंग पड़े हुए हैं। आप चैनल के Playlist में जाकर के सभी वीडियोज को वॉच कर सकते हैं। एंड दोस्तों, चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। दोस्तों, सभी क्वेश्चंस का आंसर के साथ मैं एक्सप्लेन भी करती हूँ, जो आपको हर एक क्वेश्चन अच्छे से रिवीजन हो जाए। तो दोस्तों, पहला क्वेश्चन है, दोस्तों आज का सेशन में स्टार्ट हो रहा है 22 सेशन से खेल चिकित्सा विज्ञान, जिसमें से 10-12 वीडियोज आपको हो जाएंगे। तो खेल चिकित्सा से जितने भी क्वेश्चंस पूछे हुए हैं उसका पहला क्वेश्चन है, शारीरिक उपचार को निम्नलिखित में से किससे संबोधित किया जाता है? तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि शारीरिक उपचार को फिजियोथेरेपी के अंतर्गत अध्ययन किया जाता है। फिजियोथेरेपी मुख्यतः गति व व्यायाम यानी मूवमेंट एंड एक्सरसाइज के कारण मांसपेशियों में आई हुई खिंचाव, चोट, बीमारी और विकलांगता को दूर करने में सहायक होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन शारीरिक तंत्र है जो शारीरिक व्यायाम में शायद सम्मिलित नहीं होता है? पाचन तंत्र, श्वसन तंत्र, हृदय तंत्र, मांसपेशी तंत्र। दोस्तों, जैसा कि आप कोई भी एक्सरसाइज करते हैं उसमें हृदय, श्वसन तंत्र और मांसपेशी ये तीनों मुख्य भूमिका अदा करते हैं। देखिए, पाचन तंत्र क्या करता है? वो भोजन का पाचन, अवशोषण और विसर्जन का कार्य करता है। इसमें ऑप्शन नंबर ए सही आंसर होगा। पाचन तंत्र ये उतना सम्मिलित नहीं होता है शारीरिक व्यायाम में, जबकि हृदय, श्वसन तंत्र, मांसपेशी तंत्र मुख्य भूमिका अदा करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि मांसपेशीय पीड़ा में मांसपेशी पीड़ा के दूसरे प्रकार को DOMS कहा जाता है। DOMS का पूर्ण रूप क्या है? इसका सही आंसर है option number C, delayed onset muscle soreness.
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मांसपेशियों को पूर्ण टोन रखने का एकमात्र उपाय है। क्या उपाय है दोस्तों? मांसपेशियों को पूर्ण टोन रखने का, एकदम मस्त स्वस्थ रखने का, गतिशील रखने का, तो इसका एकमात्र उपाय है उचित और पर्याप्त व्यायाम। Option number C correct answer. जितना भी आप उचित और पर्याप्त व्यायाम करते रहेंगे तो आपके मांसपेशी टोन जो है एकदम यंग बना रहेगा हर वक्त। तो दोस्तों मांसपेशी को पूर्ण टोन रखने का एकमात्र उपाय उचित मात्रा में व्यायाम, उचित एवं पर्याप्त व्यायाम एवं संतुलित व्यायाम करना है। पेशी टोन मांसपेशियों की आंतरिक विशेषता नहीं है, अपितु यह तंत्रिका की एक प्रतिवर्ती क्रिया का रूप है। पूर्ण मांसपेशी टोन प्रत्युत्तर समय से सर्वाधिक संबंधित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पूर्ण मांसपेशी टोन इनमें से किससे सर्वाधिक संबंधित होता है? जैसा कि अभी तुरंत बताई हूँ कि पूर्ण मांसपेशी टोन किससे सर्वाधिक संबंधित होता है, तो प्रत्युत्तर समय से। तो option number D correct answer. Next question है कि टेनिस फोरहेड में कौन सी वक्ष पेशी का प्रयोग किया जाता है? वक्ष पेशी का क्या नाम होता है दोस्तों? Pectoralis major. ये कौन सी मसल है? थ्रोइंग मसल्स है। जब कोई भी चीज हम थ्रो करते हैं तो ज्यादातर इसी मसल्स का प्रयोग होता है, जो वक्ष की पेशी होती है हमारा पेक्टोरेलिस मेजर, ठीक है। तो जब फोरहेड मारते हैं उसमें भी हमारा पेक्टोरेलिस मेजर ही, जैसे थ्रो जैसे करते हैं उसी प्रकार से फोरहेड टेनिस फोरहेड करते हैं। तो इसमें हमारा पेक्टोरेलिस मेजर जो वक्ष की मांसपेशी होती है। दोस्तों कौन सी मांसपेशी कहाँ स्थित होती है, कौन सी मांसपेशी का क्या काम है, एनाटॉमी एवं फिजियोलॉजी की Playlist में जाकर देखेंगे तो सभी मसल्स के वीडियोज आपको पूरे डिटेल में मिल जाएगा। और जब उन सब वीडियो को आप देख लेंगे तो कोई और वीडियो देखने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। हर एक पेशी का नाम और पेशी का स्थान आपको और उसके कार्य याद हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि दो या दो से अधिक दवाओं का एक अंतःक्रिया जो इन दवाओं के अलग सेवन में अपेक्षित प्रभाव की तुलना में अधिक गंभीर प्र-, प्रभाव पैदा करता है, इसको क्या कहा जाता है? इसके कहने का तात्पर्य है दोस्तों कि दो या दो से अधिक दवाओं का हम अंतःक्रिया कर देते हैं, मिश्रण कर देते हैं। जो अलग-अलग हम दवाओं का प्रयोग करते तो उससे ज़्यादा ये मिला करके प्रयोग करने से प्रभाव करता है, तो उसको हम क्या कहते हैं? तो इसको कहते हैं ऑप्शन नंबर ए सहक्रियाशीलता। इसको कहते हैं सहक्रियाशीलता, साइनर्जिस्टिक, ठीक है, सहक्रियाशीलता यानी साइनर्जिस्टिक।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा ऊर्जा प्रवाहित करने का स्थानीय प्रभाव नहीं है? मसल टोन का बढ़ना, मसल स्पाज्म में कमी, सॉफ्ट टिश्यू के लचीलेपन में वृद्धि, सेट सेल मेटाबॉलिज्म दर में वृद्धि। ये क्वेश्चन क्या कह रहा है कि ऊर्जा प्रवाहित करने का स्थानीय प्रभाव कौन नहीं है? तो दोस्तों मसल स्पाज्म में कमी एक किसी विशेष स्थान की बात कर रहा है। सॉफ्ट टिश्यू के लचीलेपन में वृद्धि तो सॉफ्ट टिश्यू एक विशेष स्थान की बात कर रहा है। सेल मेटाबॉलिज्म दर में वृद्धि तो एक विशेष स्थान पाचन तंत्र की बात कर रहा है। देखिए मसल टोन का होता है, एक पूरे शरीर की बात करता है, तो मसल टोन का बढ़ना ये तंत्रिका एक आ, की एक प्रतिक्रिया एंड समस्त शरीर के मसल टोन को प्रभावित करता है, इसलिए स्थानीय प्रभाव नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित के निष्पादन को सुधारने की वाली एर्गोजेनिक से संबोधित कीजिए। दोस्तों एर्गोजेनिक होता क्या है? जैसे कि डोपिंग वह होता है जो किसी भी बाहरी पदार्थ, निषिद्ध बाहरी पदार्थ का यूज कर यूज करके खेल में प्रदर्शन को बढ़ाने का प्रयास करता है या बढ़ाता है तो डोपिंग की श्रेणी में आता है। जबकि एर्गोजेनिक एड्स क्या होता है कि वे पदार्थ भोजन पदार्थ या भोजन व या प्रशिक्षण के तरीके जो ऊर्जा के उत्पादन, प्रयोग या पुनः शक्ति प्राप्ति को बढ़ाते हैं, यानी विभिन्न प्रकार की विधियां जिससे खिलाड़ी के प्रदर्शन क्षमता में सुधार लाया जाता है, वही एर्गोजेनिक एड्स कहलाता है। तो इसमें एर्गोजेनिक एड्स जो होता है दोस्तों वो कितनी प्रकार का होता है? एर्गोजेनिक एड्स जो है पांच प्रकार का होता है। पोषण साध्य यानी न्यूट्रिशनल एड्स, शरीर क्रियात्मक साध्य यानी फिजियोलॉजिकल एड्स, मनोवैज्ञानिक साध्य यानी साइकोलॉजिकल एड्स, यांत्रिक साध्य यानी मैकेनिकल एड्स, औषधि साध्य यानी फार्माकोलॉजिकल एड्स। तो पांच प्रकार के एर्गोजेनिक एड्स होते हैं दोस्तों, जिससे हमारे प्रदर्शन क्षमता में सुधार लाया जाता है। तो इसी चीज को दिया गया है, इसमें आपको मिलाना है दोस्तों। यांत्रिक सहायक यंत्र में कौन आएगा? जैसे छोटा छोटे छोटे जो उपकरण होते हैं खेलते समय, तो या यांत्रिक सहायक में क्या आ जाएगा? आप यांत्रिक सहायक का हो जाएगा चौथा श्वास, फीता, वजन बेल्ट, ये आपका यांत्रिक सहायक में आ जाएगा। शारीरिक विज्ञान संबंधी सहायक में क्या आएगा दोस्तों? ऑक्सीजन। शारीरिक विज्ञान में क्या आएगा? ऑक्सीजन संपूरक।
बी का ए, ठीक है, बी का एक और ए का फोर, बी का, बी का क्या होगा? एक। तो बी का एक किसमें दिख रहा है दोस्तों? ऑप्शन ऑप्शन नंबर ए में ही दिख रहा है। एंड ए का क्या हुआ? ए का आपका हो जाएगा यांत्रिक सहायक फोर, ए का फोर। एंड पोषणात्मक, सी का पोषणात्मक सहायक, तो आपका कार्बोहाइड्रेट संपूरक हो जाएगा, तो सी का टू। एंड औषधि विज्ञान संबंधी सहायक में क्या हो जाएगा दोस्तों? मादक पदार्थ है कैफीन, ये हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बायोमैकेनिक्स के शब्दों में गुरुत्वाकर्षण का हमारे ऊपर क्या असर होता है? स्थायित्व, भार, संतुलन, आयतन। इसका सही जवाब होगा दोस्तों भार। गुरुत्वाकर्षण का हमारे ऊपर क्या असर पड़ता है बायोमैकेनिक्स शब्दों में? तो जहां समस्त भार कार्य करता है वहीं पे गुरुत्वाकर्षण बल होता है, सीजी पॉइंट होता है। बायोमैकेनिक्स शब्दों में गुरुत्वाकर्षण का हमारे भार पर असर होता है। गुरुत्वाकर्षण केंद्र वह बिंदु होता है जिस पर किसी वस्तु या किसी व्यक्ति का प्रभावी भार केंद्रित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शारीरिक शिक्षा मूलतः एक क्या है? मनोवैज्ञानिक प्रवृत्ति है कि जीव विज्ञान संबंधी आवश्यकता है कि दार्शनिक धारणा है कि सामाजिक गुण है? क्या है शारीरिक शिक्षा मूलतः एक जीव विज्ञान संबंधी आवश्यकता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसके द्वारा शारीरिक शिक्षा की नींव को मजबूत किया जा सकता है बेटा? तो ये है आपका वैज्ञानिक तथ्यों के द्वारा हम शारीरिक शिक्षा की नींव को मजबूत कर सकते हैं, क्योंकि शारीरिक शिक्षा की नींव पूर्णतया वैज्ञानिक तथ्यों पर आधारित है। विज्ञान जो कि मुख्यतः तीन भागों, जीव विज्ञान, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान में बटा हुआ है, पुरुष मनुष्य के लिए बहुत लाभकारी सिद्ध हुए हैं तीनों विज्ञान। जीव विज्ञान के अंतर्गत ही विभिन्न शारीरिक गतिविधियों की आधुनिकतम जानकारी प्राप्त हुआ है कि इसके अंतर्गत, जीव विज्ञान के अंतर्गत। अतः वैज्ञानिक तथ्य शारीरिक शिक्षा के लिए एक मजबूत नींव प्रदान करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जंपिंग, जंपिंग जैक में हाथ को बगल में उठाना इसमें एक उदाहरण है। तो बगल में जब आप हाथ को उठाएंगे दोस्तों ऊपर की तरफ तो उसको एबडक्शन कहते हैं। जब शरीर की तरफ लाएंगे उठाने के बाद तो उसको एडक्शन कहते हैं। तो यहाँ जंपिंग जैक में हाथ को बगल में उठाना इसमें एक उदाहरण है, क्या है? एबडक्शन। ठीक, भारत में स्कूल स्वास्थ्य सेवा का प्रारंभ कब हुआ? कब हुआ बेटा? तो 1909 ईस्वी में भारत में स्कूल स्वास्थ्य सेवा का प्रारंभ हुआ, जिसके तहत यह भारत के बड़ौदा रियासत में सर्वप्रथम स्कूल स्वास्थ्य सेवा 1909 में प्रारंभ की गई, जिसके तहत बड़ौदा के स्कूली बच्चों का स्वास्थ्य परीक्षण किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एंथ्रोपोमेट्रिक मापन को अत्यधिक सही और विश्वसनीय बनाने के लिए कम से कम कितनी बार मापना आवश्यक है बेटा? तो यह है आपका दो बार। एक बार आप माप किए, आपको शंका है, आप दो बार माप कर लीजिए, ठीक है। यही दो बार माप आपका महत्वपूर्ण होता है। एंथ्रोपोमेट्रिक मापन होता क्या है दोस्तों? इसको मानव शास्त्र या एंथ्रोपोमेट्रिक मापन कहते हैं। इसके तहत ऊंचाई, वजन, शरीर की ऊंचाई, वजन, छाती और सिर की परिधि के आधार पर व्यक्ति का मूल्यांकन किया जाता है। इसे अत्यधिक सही और विश्वसनीय बनाने के लिए कम से कम दो बार मापन आवश्यक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि स्प्रेन में इनमें से कौन प्रभावित होता है? लिगामेंट, हड्डी, टेंडन, जोड़, कौन प्रभावित होता है स्प्रेन में? तो इसका ट्रिक है दोस्तों, स्प्रेन और एक स्ट्रेन होता है। स्प्रेन मतलब मोच और स्ट्रेन मतलब खिंचाव। स्प्रेन यानी मोच जो होता है, इस, इसका ट्रिक है स्प्रेन को स्प्रेनली बोलिए और स्ट्रेन को स्ट्रेनम बोलिए। स्ट्रेनम मतलब हो जाएगा स्ट्रेन आपका खिंचाव मांसपेशियों में, जबकि स्प्रेनली, स्प्रेन का मतलब लिगामेंट्स में होता है ज्यादातर दर्द, सूजन। तो स्प्रेन में टक इनमें से कौन प्रभावित होता है दोस्तों? लिगामेंट और जोड़ प्रभावित होता है। स्प्रेन में अक्सर हमारे जोड़ों और लिगामेंट पर चोट लगती है। तो ऑप्शन कौन सा सही होगा? लिगामेंट और जोड़, एक और चार, एक और चार कहाँ है? Option number D correct answer, ठीक है। यानी कि लिगामेंट जो होता है हमारे दो हड्डियों को जोड़ों पर जोड़ने का कार्य करता है। वही लिगामेंट भी आवश्यकता से अधिक, अपनी क्षमता से अधिक खींच जाता है तो उसमें जो क्षति होती है और दर्द उत्पन्न होता है उसी को मोच कहते हैं या स्प्रेन कहते हैं, ठीक है। यह हमारे लिगामेंट में होता है, संधि में होता है, जॉइंट्स में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि खिंचाव चोट है, खिंचाव चोट है स्नायु अस्थिबंधों की, कि मांसपेशियों की, कि हड्डियों की, कि ऊतकों की।
तो दोस्तों जो आपका मोच होता है वो स्प्रेन होता है, जो जोड़ों और लिगामेंट में होता है, जबकि खिंचाव होता है उसे स्ट्रेन कहते हैं। इस, इसका ट्रिक होता है स्ट्रेनम, और लिगामेंट का स्प्रेन का ट्रिक हो, ट्रिक है स्प्रेनली। स्प्रेनली मतलब स्प्रेन लिगामेंट में, और स्ट्रेनम मैंने स्ट्रेन मांसपेशी और टेंडन में। तो खिंचाव को स्ट्रेन कहते हैं। तो खिंचाव किसका चोट है? तो मांसपेशियों की चोट है, मांसपेशी और टेंडन में चोट जो आवश्यकता से अधिक खिंच जाती है उसी को हम खिंचाव या स्ट्रेन कहते हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। आई होप कि सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आया होगा। दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर किया कीजिए, जिससे मुझे एक नया मोटिवेशन मिल सके, जिससे आपके लिए डेली बेसिस में मैं इसी तरह के क्वेश्चंस लाती रहूँ। तो दोस्तों पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचता रहेगा। तो मिलती है नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।